नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रेम के बारे में और जानेंगे कि यह अद्भुत चीज़ क्या है जिसे प्रेम कहा जाता है। हर कोई इसके बारे में बात करता है। इसके बारे में रोमांटिक कविताएँ, कहानियाँ भी बहुत लिखी जाती हैं और प्रेम के ऊपर गाने, फिल्में बहुत कुछ रचा जाता है। लेकिन क्या यही प्रेम है? क्योंकि हम जिसे प्रेम समझते हैं और krishnamurti जिस प्रेम की बात कर रहे हैं उसमें बिल्कुल ज़मीन आसमान का अंतर है। क्योंकि हम समझते हैं कि प्रेम कोई ऐसी चीज़ है जिसे किया जा सके। जैसे कोई कहता है मैं अपने देश से प्रेम करता हूँ, मैं अपनी पत्नी से प्रेम करता हूँ, मैं भगवान से प्रेम करता हूँ। जैसे कि प्रेम कोई आइडिया हो या विचार। लेकिन क्या हो अगर हम सभी जिसे प्रेम समझते हैं वह बिल्कुल ही गलत हो? क्योंकि प्रेम की खोज सभी को अपने लिए स्वयं करनी होगी। क्योंकि जब तक आपके हृदय में प्रेम नहीं है तब तक इस ज़िंदगी का कोई अर्थ नहीं है। बिना प्रेम के आपकी ज़िंदगी में दुख, पीड़ा और भ्रम की स्थिति हमेशा बनी रहेगी। तो अगले चार पॉइंट्स के थ्रू krishnamurti हमें समझा रहे हैं कि प्रेम क्या है और यह भी कि वह क्या चीज़ें हैं जो हमें प्रेममय होने नहीं देती। फर्स्ट पॉइंट है love is without cause, जिसका मतलब है प्रेम का कोई कारण नहीं होता। अगर आप किसी को प्रेम करते हैं किसी कारण की वजह से, तो जब तक वह कारण है आपका प्रेम भी तभी तक रहेगा। जिस क्षण वो कारण चला गया आपका प्रेम भी चला जाएगा। जैसे कोई भगवान को प्रेम करता है क्योंकि वह मानता है कि एक दिन भगवान उसे बचाएगा। कोई अपनी पत्नी को प्रेम करता है क्योंकि वह बहुत सुंदर है, आकर्षक है, तो जब तक वह सुंदरता और आकर्षक है तभी तक प्रेम भी रहेगा। जैसे ही वह सुंदरता और आकर्षकता नहीं रहेगी तो वह प्रेम भी नहीं रहेगा। अगर आपके प्रेम का कोई कारण है तो वह प्रेम नहीं बल्कि खुद को संतुष्टि देने का, अपने अकेलेपन से छुटकारा पाने का साधन मात्र है। प्रेम तभी वास्तविक है जब उसका कोई कारण ना हो। प्रेम एक खुशबूदार फूल की तरह है जिसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन उसकी सुगंध ले रहा है और कौन उसे अनदेखा कर रहा है। वह अपनी सुगंध से पूरा वातावरण सुगंधित करता रहता है। यही बात प्रेम के साथ है। सेकंड पॉइंट है emotion is not love. वास्तव में हम सभी अपनी भावनाओं को प्रेम समझते हैं। हमने अपनी भावुकता को, भावावेश को, कामुकता को प्रेम समझ लिया है, जो कि प्रेम नहीं है। क्योंकि अगर यही प्रेम होता तो किसी भी तरह की हिंसा, भय, महत्वाकांक्षा या प्रतिस्पर्धा हम में नहीं होती। अगर प्रेम होता तो हम में शांति होती, लेकिन क्योंकि यह सभी चीज़ें हम में से नहीं है, इससे यह साफ जाहिर होता है कि हम प्रेम में नहीं हैं। भावनाएं विचारों का ही एक सूक्ष्म रूप हैं और जब तक विचार है तब तक प्रेम नहीं हो सकता। जो व्यक्ति भावनाओं में डूबा हुआ है उसे किसी भी चीज़ के लिए उकसाया जा सकता है, हिंसा के लिए भी, इसीलिए उसका प्रेम से कोई संबंध नहीं है।
थर्ड पॉइंट है relationship is not love. हमारे जितने भी प्रेम संबंध हैं वो इसलिए हैं क्योंकि हमें किसी न किसी के संग साथ की आवश्यकता है। हम अकेले रहने में घबराते हैं और जब तक हम अकेले रहते हुए आनंदित नहीं हैं, फिर हम जिससे भी संबंध बनाएंगे जो कि खुद अकेले आनंदित नहीं है, तो फिर इस प्रेम संबंध में भी आनंद घटित नहीं हो सकेगा। तो फिर यह प्रेम संबंध खुद को, अपने खालीपन को और अपने दुखों को भुलाने का साधन मात्र है। हम अगर किसी को प्रेम करते हैं तो ऐसा नहीं है कि हम संतुष्ट हो जाते हैं, बल्कि हमें बदले में उससे भी प्रेम की मांग होती है, जो कि बिल्कुल एक व्यापार की तरह है। हम सभी जानते हैं कि हमारे प्रेम संबंध एक दूसरे की ज़रूरत पूरे करने के लिए हैं, फिर चाहे वो सेक्सुअल ज़रूरत हो या कोई और। लेकिन जिस क्षण हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं होती, हमारे बीच टकराव शुरू हो जाता है। क्या आपने नहीं देखा प्रेम संबंध में रहे लोग कितनी जल्दी एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं? जब तक हम अपने सुखों के लिए दूसरों पर निर्भर रहेंगे, तब तक हम दूसरों के गुलाम हैं। जबकि प्रेम तो स्वतंत्रता लाता है, न सिर्फ दूसरों से बल्कि स्वयं से भी। अब चलते हैं लास्ट पॉइंट पे, जो है प्लेजर्स इज़ not love. जैसा कि हम सभी को पता है, पश्चिमी सभ्यता ने पूरी दुनिया में फिल्मों, किताबों और विज्ञापनों और पोर्नोग्राफी के जरिए प्रेम को सेक्स के साथ जोड़ दिया है, जिसका कारण आज प्रेम के बारे में बिना सेक्स के कोई सोच ही नहीं सकता। लेकिन krishnamurti कहते हैं प्रेम और सेक्स एक दूसरे से संबंधित नहीं है। प्रेम आनंद है जबकि सेक्स सुख विलास है। प्रेम कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप सीखें और फिर करें। प्रेम अस्तित्व में तभी आता है जब मन एकदम शांत हो, सहज रूप से शांत किया ना गया हो, और हमें प्रेम के बारे में सोच विचार करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उसका आगमन तो स्वयं ही हो जाता है और वह भी उसके लिए लालायित हुए बिना ही। हमें चिंतन करने की आवश्यकता तो उन चीज़ों के बारे में होनी चाहिए जो प्रेम के आगमन में बाधा बन रही हैं। जैसा कि रूमी ने भी अपनी एक कविता में लिखा है, आपका काम प्रेम को खोजना नहीं है, आपका काम है अपने भीतर के उन तमाम रुकावटों का पता लगाना जो आपने इसके रास्ते में खड़ी कर रखी हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और भी जीवन से जुड़े प्रश्नों के ऊपर वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.